बांगला देश में 5 अगस्त को शेक हसीना के इस्तिफे के बाद आज सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस ओबेदुल हसन ने भी इस्तिफा दे दिया है उनके इस्तिफे की मांग को लेकर प्रदशनकारी चात्रों ने शनिवार सुबह सुप्रीम कोट को घेड लिया था प्रदशनकारी बड़ी तादाद में वहाँ इखटा होए थे चात्रों ने कहा अगर जजों ने इस्तिफा नहीं दिये तो हसीना की तरह उन्हें भी कुर्सी से खीच कर उतार देंगे प्रदशनकारी चात्रों ने अरोप लगाये थे कि सुप्रीम कोट के जज हसीना से मिले हुए है इन जजों ने अंतरिम सरकार से पूछे भी नहीं शनिवार को पूरी कोट की एक बेठक बुलाई इस मिटिंग के चलते प्रदशनकारी ने एक घंटे के भीतर जजों से इस्तिफा देने की मांग की चीफ जस्टिस के इस्तिफिके बाद पाँच और जज अपना पद छोड़ सकते हैं वहीं प्रदशनकारी ने कहा है कि जब तक सभी छे जज इस्तिफा नहीं देते वे सड़के खाली नहीं करेंगे इसी के साथ मैंने रहे है एश्यारीस इंडिया के साथ प्रदशनकारीस जब ट्रोड़ सकते हैं झाल झाल